हलो सुदेंट्स वेलकम तो दिविजै सिंग क्लासेज मैं गौतम राय आपका मैस टीचर तो सब लोग अच्छे हैं पेपर की तियार अच्छे से कर रहे हैं ठीक हैं और आई होप आप लोगो मैस बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी ठीक लास्ट की जो वीडियो थी वह और मैनी सॉल्यूशन पैरलल रेखाए समपाति के लिए और नो सॉल्यूशन किसके लिए था ठीक है जिसका कोई हल ना हो ठीक उसी पर बेस आज हम कोश्टन लगा रहे हैं ठीक तो हम आज एक्ससाइज 5.2 का कोश्टन अबर सेकेंड लगा रहे हैं जो है अन कंपेरिंग A1 upon A2, B1 upon B2 and C1 upon C2 find the lines are intersecting at a point are parallel और coincident मतलब हमें क्या करना है A1 upon A2, B1 upon B2 और C1 upon C2 इसको compare करना है इनकी values निकाल ली है और पता करना है कि जो दो lines है वो क्या किसी एक point पर cut कर रही है प्रतिछेत कर रही है या फिर parallel है समानतर है या फिर consistent है ठीक है तो हम consistent है इसके लिए हम आज question को start करेंगे तो हमेशा याद रखी question को start करने के लिए आपके पास 2 equations दी रहेगी ठीक है दोनों equation का standard form क्या होना चाहिए AX plus BY plus C equals to 0 छोटी सी बार equal to में आपका 0 आना चाहिए अगर नहीं आ रहा है तो आपको desert को आगे पीछे ले जाके 0 लान पड़ेगा तो देखिए हमारे पास क्या equation दे रहे है तो जो हमें पहली equation दे रहे है 5X यह होगई हमारी बिटा पहली equation और यह हमारी दूसरी equation ठीक है तो देखो क्या दिया है 5X minus 4Y plus 8 equals to 0 अपने standard form में है अगली equation देखो 7X plus 6Y minus 9 equals to 0 यह भी अपने standard equation में है ठीक है तो हम A1 B C1 C1 और A2 B2 C2 के value निकालते हैं देखिए बिल्कुल है पहली equation को लिखना 5X minus 4Y plus 8 equals to 0 इसको compare कर दो इसको compare करेंगे पहली equation से क्योंकि यह पहली equation है तो standard form क्या होता है पहली equation का A1X plus B1Y plus C1 equals to 0 फिर से बोलो A1X plus B1Y plus C1 equals to 0 तो चलो हम compare करते हैं simple A1X plus B1Y plus C1 equals to 0 तो देखो यहाँ पर XX है तो A1 की value किती होगे compare करने पह 5 A1 की value किती मिल गई मुझे 5 तो A1 हो गया हमारा 5 देखो B1 कितना है 4 ध्यान से देखो B1 क्या दिख रहा है 4 लेकिन एक छोटा सा concept और है B1 के आगे देखो 4 के आगे कैसे sign लगा हुआ है माइनस का तो आपको माइनस का sign consider करना है तो बेटा B1 की value किती हो गई 3-4 आप सीवन की उपर आते हैं तो देखो सीवन कितना है 8 सीवन कितना है एट सीवन की value हो गई बेटा एट ठीक है इस तरीके जा हमने एवन बीवन सीवन निकाल दिया बिल्कुल सिंपल compare करो और निकाल लो अब हम सेकंड एक्वेशन लेते हैं तो हमारी बेटा सेकंड एक एक्वेशन क्या है सेगंड एक्वेशन है 7x प्लस 6y माइनस 9 एक्वेश्टू 0 हम इसको भी compare करेंगे compare किससे करेंगे यह पहली एक्वेशन थी इसलिए एवन बीवन सीवन तो सेकंड एक्वेशन में क्या हो जाएगा a2, b2 और c2 मतलब a2x प्लस b2y प्लस c2 एक्वेश्टू 0 तो चली एक्वेशन आजाएगी बेटा हमारी a2x प्लस b2y प्लस c2 एक्वेश्टू 0 तो compare करो चलो a2 किसके बराबर हो जाएगा 7 के a2 equals to 7 अब b2 निकालो b2 किसके बराबर हो रहा है 6 के और c2 किसके बराबर हो रहा है देखो minus का 9 तो यहां हमने compare करके a1 b1 c1 और a2 b2 c2 निकाल लिया है अब हमें करना क्या था देखो on comparing a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 तो हम क्या करेंगे a1 upon a2 की value निकालेंगे b1 upon b2 की value निकालेंगे और c1 upon c2 की value निकालेंगे तो चलो निकालते हैं a1 upon a2 तो देखो बटाए a1 की value कित्ती है a1 की value है 5 और a2 की value है 7 a1 upon a2 कित्ता आ गया 5 upon 7 ठीक है फिर हम निकालेंगे b1 upon b2 की value B1 upon B2 तो देखो B1 upon B2 कितना आ रहा है B1 की value है minus 4 और B2 की value है 6 minus 4 upon 6 तो cancel करो इसको देखो 2 से cancel हो रहा है 2 2s are 4 और 2 3s are 6 कितना है B1 upon B2 देखो minus 2 upon 3 और अब हम निकालेंगे C1 upon C2 तो बेटा C1 upon C2 कितना होगा देखो C1 की value कितनी है 8 और C2 की value है minus 9 8 upon minus 9 तो minus कूपर भेंज़ दो तो हो जाएगा minus का 8 upon 9 अब बस हमें compare करना है तो सबसे पहले आप कौन सी condition के लिए compare करोगे पहली condition के लिए unique solution के लिए या फिर अध्विती हल के लिए तो क्या condition थी unique solution या अध्विती हल की A1 upon A2 not equal to B1 upon B2 मतलब A1 upon A2 और B1 upon B2 के value बराबर नहीं आनी चाहिए चेक कर ये जरा A1 upon A2 कित्ता है 5 upon 7 B1 upon B2 कित्ता है minus 2 upon 3 तो देखो बराबर आई क्या बराबर नहीं आई तो हम ऐसा लिख सकते है न 5 upon 7 not equal to minus 2 upon 3 मतलब 5 upon 7 और minus 2 upon 3 बराबर नहीं है A1 upon A2 not equal to B1 upon B2 मतलब A1 upon A2 और B1 upon B2 के value बराबर नहीं आई है हमारी और ये condition किसके थी for unique solution और यहां उसने अपने से पूछा line कैसी है intersecting है तो दो line लिखवाई थी मैंने last video में याद करो मैंने लिखवाई थी ना जब रेखाए अधविती हो जिसका हल अधविती हो और रेखाए प्रतिच्छेदी हो या फिर unique solution हो lines क्या करें intersect तो यहां पर हमारी unique solution की condition satisfied हो रही है तो क्या हो जाएगा lines are intersecting और अगर हम इसको हिंदी में लिखें तो लिखेंगे रेखाए प्रतिच्छेदी है ठीक है और यहां पर compare की जगा बस हिंदी में वाले बच्चे लिखेंगे तुलना और यहां लिख देना करने पर करने पर ठीक है यह हमारा complete हो जाएगा ठीक तो question बिलकुल simple है बिलकुल simple एक बार वीडियो का अक्षे देखो और एक बार लगा के देखो आप एक बार में आपसे बन जाएगा इसका screenshot लिए फिर हम इसकी second equation क्यों बढ़ते हैं तो last question आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से उसी पर बेस हम second question कर रहे है आज ठीक है तो हमारी जो second equation क्या है देखो 9x plus 3y plus 12 equals to 0 और अगली equation है 18x plus 6y plus 24 equals to 0 पिछला जो question मैंने किया तो पूरा का पूरा मैंने English में किया था जमाया था अब एक बार मैं अपने Hindi medium के बच्चों के लिए question को हिंदी में जमाऊंगा concept पूराने तरीके से ही रहेगा हम दोनों को क्या करेंगे compare करेंगे या फिर तुलना करेंगे और फिर a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 की value निकालेंगे और फिर चेक करेंगे ठीक है तो चलो हम start करते हैं हमने पहले समीकरण ले लिया 9x plus 3y plus 12 equals to 0 अब हिंदी में लिखते हैं इसको की तुलना समीकरण किस से है पहला समीकरण क्या था पहला समीकरण a1x plus b1y plus c1 equals to 0 से करने पर ठीक है आप हिंदी में ऐसा लिखेंगे और इंग्रिश्च उड़ने में बच्चे क्या लिखेंगे सिर्फ और सिर्फ compare तो देखो क्या आ रही है तो बेटा a1 की value कितनी आ गई देखो a1 की value आ गई 9 b1 की value कितनी आ गई देखो 3 और c1 की value कितनी आ गई देखो 12 आ गई a1 की value 9 b1 की value 3 और c1 की value 12 इसी तरीके से हम दूसरी वाली समीकरण को लेते हैं तो दूसरा समीकरण है हमारा 18x plus 6y plus 24 equals to 0 हम इसकी भी तुल्ला करेंगे की तुल्ला समीकरण और दूसरा समीकरण क्या होता है a2x plus b2y plus c2 equals to 0 से करने पर हमने पूरा हिंदी में जमाएं आपने हिंदी वीडियों वारे बच्चों के लिए ठीक है चला तो a2 कितना आ रहा है देखो a2 आ रहा है बेटा 18 b2 आ रहा है हमारा 6 और c2 आ रहा है a1 अपन a2 तो देखो बटा a1 की वैल्यू कितनी है a1 की वैल्यू है 9 a2 की वैल्यू है 18 तो 9 अपन 18 तो देखो cancel हो रहा है 9 1 जा 9 9 2 जा 18 9 1 कम 9 और 9 2 नी 18 कितना आगे आंसर देखो 1 अपन 2 सही है अब हम क्या निकालेंगे b1 अपन b2 तो देखो b1 अपन b2 कहा है देखो b1 b1 यह रहा और b2 6 b1 कितना है 3 और b2 है 6 cancel हो रहा है देखो sorry मैंने 2 लिख दिया महाँ पर क्या आएगा 6 आएगा 3 1 जा 3 और 3 2 जा 6 यह भी कितना आ गया हमारा 1 अपन 2 ठीक है हम क्या निकालेंगे c1 अपन c2 चरू निकालते है c1 अपन c2 तो देखो c1 कितना है 12 और c2 है 24 तो हो जाएगा 12 अपन 24 cancel करो इसको 12 1s are 12 12 2s are 24 कितना आ गया 1 अपन 2 जड़ा धेहां से वैल्यूस देखो a1 अपन a2 कि वैल्यू कितनी आई 1 अपन 2 b1 अपन b2 कि वैल्यू कितनी आई 1 अपन 2 और यहां देखो c1 अपन c2 भी कितना आ गया 1 अपन 2 मतलब बेटा हमारी तीनों वैल्यूस बराबर आ रही है 1 बाइ 2 एककोस टू 1 बाइ 2 एककोस टू 1 बाइ 2 ठीक है तो क्या होगा यहां पर बताओ a1 अपन a2 एककोस टू b1 अपन b2 एककोस टू c1 अपन c2 यह कौन से होगई satisfied तीसरी वाली हो गई ना जिसमें क्या था many solution था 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 तीनों के तीनों बराबर आ रहे हैं पहले में क्या था शुरू का दो बराबर नहीं आते दूसरा क्या था क्या हो जाएगा क्या है ca mniej solution क्या हुआ है यह So many solution क्या था रहे है और इसके लावा हम क्या लिख सकते हैं कंसिस्टेंट सॉर्री कंसेस्ट नहीं कोईंसिदेंट कोईंसिदेंट ठीक है तो हमारे यह यह गुशन भी कंप्लीट हो गया है आप फटा-फट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजे या वीदियो को पॉस करके कापी में नोट डाउन कर दीजिए ठीक है फटा-फट कर यह ता हम हम इसके तीसरे कोश्चन के और बढ़ते हैं चलिए तो फिर देखिए तीसरे कोश्चन 6x-3y plus 10 equals to 0 2x-5 plus 9 equals to 0 हमें यहाँ पे भी सेम चीज़ करनी है तो इसको बेटा हमने ले लिया एक्वेशन नम्मर 1 और इसको ले लिया एक्वेशन नम्मर 2 करते कंप्यर ठीक है हिंदी मिडियम वाले बच्चे जैसा सकेंड कोश्चन कर आए आप पूरा का पूरा स्टेटमेंट वैसे ही लिखेंगे तो क्या है देको एक्वेशन 6x-3y plus 10 equals to 0 इसको क्या करेंगे हम कंप्य किसे करते हैं a1x plus b1y plus c1 equals to 0 से अब आपको values निकालनी आ गई होगी तो a1 कितना है 6 a1 कितना है 6 b1 कितना है minus 3 और c1 कितना है 10 a1 कि value हो गई 6 b1 कि value हो गई minus 3 और c1 कितना है 10 अब क्या करेंगे दूसरी equation लेंगे 2x minus y plus 9 equals to 0 कर दो compare इसको भी किसे करेंगे a2x plus b2y plus c2 equals to 0 से तो देखो a2 की value कितना है a2 की value आ गई 2 b2 की value आ गई minus 1 और c2 की value कितना है 9 देखो minus 1 क्यों आई क्यों क्यों आई क्यों कि आगे कुछ नहीं रिखा था और जब किसी term के आगे कुछ नहीं रिखा था तो वहाँ होता है 1 और आगे लगाए minus का sign तो वह 1 की जगा हो गया minus 1 अब हम किसकी value निकालेंगे a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 चलो हम निकालते हैं a1 upon a2 देखो a1 कितना है a1 की value है 6 और b1 है 2 sorry a2 है 2 6 upon 2 तो 2 1s are 2 2 3s are 6 कितना आ गया 3 upon 1 या फिर आप 3 भी निख सकते हो उसको फिर हम निकालेंगे b1 upon b2 b1 upon b2 कितना आ रहा है minus 3 upon minus 1 minus 3 upon minus 1 तो minus से minus cancel ये भी हो गया 3 upon 1 शुरू के 2 बराबर आ गए अब ऐसा भी हो सकता है कि तीसरा बराबर आए या फिर ना आए तो हम निकाल रहे हैं c1 upon c2 तो देखो c1 कितना है 10 और c2 कितना है 9 10 upon 9 तो देखो a1 upon a2 आया 3 upon 1 और b1 upon b2 आया 3 3 upon 1 मतब ये दोनों बराबर आ रहा है लेकिन तीसरा वाला c1 upon c2 बराबर नहीं आया मतलब 10 upon 9 आ रहा है वो इसका मतलब ये बराबर नहीं है तो हम इसको और रेंज करेंगे 3 upon 1 ये तो बराबर आ गया 3 upon 1 के बट ये बराबर नहीं है 10 upon 9 के तो शुरूआत के दो बराबर है पर दो बराबर और तीसा बराबर नहीं है कौनसे कंडिशन थी यह नो सॉलीशन की कोई हल नहीं की या फिर रेखाएं कैसी थी समांतर थी रेखाएं कैसी है समांतर या फिर पैरलल लाइन से तो क्या लिखोगे आप यहां पे लाइन्स आर पैरलल त्योंकि उसने मुझे से वही पूछा था और हिंदी में लिखोगे रेखाएं प्रतित छेदी है रेखाएं स्वरी प्रतित छेदी नहीं रेखाएं समांतर है ठीक है तो यहाँ पर हमने कोशन कम्प्रीट कर दिया है यह तीनों कोशन आपको अच्छे से बन गए होंगे आप इसका स्क्रीनशॉट लेनीजिए और इसके प्रैक्टिस कीजिए प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे आपको कोशन उत्ते अच्छे से बनेंगे और यह बिल्कुल सिंपल कोश्चन है ठीक है आगे के कोश्चन भी सेम टूस है जिसको हम लेक्स वीडियो में करेंगे फिलाल आप इन तीनों कोश्चन की प्रैक्टिस करिए फिर हम आगे क्यों बढ़ेंगे और जिस जिस बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज इस चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक करिए कॉमेंट करिए और शेयर कीजिए थैंक यू